Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक उपयोगी जानकारी है difference between paneer and cheese. तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये पनीर। पनीर को नरम और अनक्योर्ड यानी ताज़ी चीज़ कहा जा सकता है। पनीर भारतीय उपमहाद्वीप के ऊपरी हिस्सों में अधिक प्रचलित है, जिसका उपयोग नाना प्रकार के पकवान बनाने में होता है। पनीर बिना रेनेट की चीज़ है, जिसे खट्टे पदार्थों, सिरका, नींबू का रस, सिट्रिक एसिड या फिर टार्टरिक एसिड से फाड़ कर फिर दूध के हिस्सों को, जिनको मिल्क कर्ड भी कहा जाता है, को दबाकर बनाया जाता है। पनीर आज पूरे भारत भर में दूध के उत्पादों की दुकान यानी डेयरी स्टोर में बड़ी आसानी से उपलब्ध है। पनीर को अक्सर भैंस के दूध, जिसमें वसा या फैट कंटेंट अधिक होता है, से बनाया जाता है। गाय के दूध से बने पनीर को छेना कहा जाता है, जिससे विभिन्न प्रकार की मिठाइयाँ बनती हैं। पनीर को अक्सर अंग्रेजी में कॉटेज चीज कह दिया जाता है, परंतु पनीर और कॉटेज चीज का अंतर जानने के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। आज दूसरी हमारे पास है ये चीज़। चीज़ पश्चिमी देशों, मुख्यतः यूरोप के भोजन का मुख्य हिस्सा है। यूरोप के विभिन्न देशों के स्थानों के नाम पर बहुत से चीज़ का नाम पड़ा है। चीज़ विभिन्न संरचना, नरम, कम नरम या फिर सख्त और सूखे रूप में भी पाई जाती है। चीज़ शब्द के अंदर यूरोप की सभी चीज़ आ जाती हैं। चीज़ को बनाने का तरीका भी पनीर की तरह है, परंतु चीज़ को बनाने के लिए रेनेट का उपयोग किया जाता है और मिल्क कर्ड को इकट्ठा कर उसे कुछ समय तक रखा जाता है। इस रखे जाने की प्रक्रिया को चीज़ की क्योरिंग भी कहा जाता है। विभिन्न प्रकार की चीज़ को बनाने के लिए और क्योर करने के लिए इनकी प्रक्रियाओं में और समय में थोड़ी भिन्नता रहती है। चीज़ को बनाने के लिए अक्सर चीज़ को नमक के पानी में डुबोकर रखा जाता है, परंतु इस तरह की कोई प्रक्रिया पनीर को बनाने में उपयोग में नहीं लाई जाती है। भारत में प्रचलित चीज़ के विषय में जानने के लिए आप हमारी चीज़ पर बने पिछले वीडियो देख सकते हैं। हालांकि भारत में बिकने वाली चीज़ जो आयात या इंपोर्ट की हुई ना हो, उन्हें माइक्रोबैक्टीरियल एंजाइम यानी रेनेट के शाकाहारी विकल्प से ही बनाया जाता है। सरल शब्दों में ये कहा जा सकता है कि भारत में बिकने वाली चीज़ अक्सर शाकाहारी उत्पाद है। चीज़ का उपयोग पराठों के भरावन, सैंडविच, सलाद, पास्ता, पिज्जा आदि में किया जाता है। ये है पनीर और ये है चीज़, दोनों ही दूध के बने उत्पाद हैं। पनीर को अक्सर गाय और भैंस के दूध से बनाया जाता है, जबकि चीज़ को गाय, भैंस, बकरी तथा भेड़ आदि के दूध से भी बनाया जाता है। हालांकि इन दोनों को बनाने और सहेजने का तरीका एक दूसरे से भिन्न है। दोनों तो अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्रों में अधिक प्रचलित हैं। पनीर क्योंकि ताज़ा उत्पाद है तो इसे लंबे समय तक नहीं रखा जा सकता है, जबकि चीज़ को लंबे समय तक रखा जा सकता है। पनीर में कैल्शियम और प्रोटीन की अच्छी मात्रा है। इसमें वसा यानी फैट की मात्रा चीज़ की तुलना में कम होती है। चीज़ वैसे तो कैल्शियम, प्रोटीन और फैट का अच्छा स्रोत है, परंतु इसको बनाने के तरीके के कारण कई चीज़ में सोडियम की मात्रा बढ़ जाती है।
इसलिए उच्च रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर और लो सोडियम भोजन खाने वाले लोगों को इसका ध्यान रखना चाहिए। पनीर और चीज़ के स्वाद में बहुत भिन्नता है। पनीर जहां इकट्ठा किया हुआ दूध जैसा फीका लगता है, वहीं हर चीज़ का स्वाद एक दूसरे से भिन्न होता है। चीज़ का स्वाद दूध के प्रकार, उसके बनाने की प्रक्रिया और क्योरिंग के समय पर निर्भर करता है। पनीर का मूल्य स्थानीय बाजार और चीज़ का मूल्य इसकी किस्म पर निर्भर होता है। और हम आशा करते हैं आज की हमारी पनीर और चीज़ की यह झलक आपकी Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.